अगर आपने रेक्टेंगल और सर्कल इन शेप टूल्स को यूज़ करके क्रिएट किए हैं तो स्ट्रोक अप्लाई करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलता है और स्ट्रोक की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। स्ट्रोक अप्लाई करने का ऑप्शन आपको लेयर स्टाइल के अंदर भी मिलता है। स्ट्रोक के इन दोनों ऑप्शंस में क्या डिफरेंस है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं इस सर्कल को सेलेक्ट करता हूँ, डबल क्लिक करते हैं तो लेयर पैनल ओपन हो जाएगा और स्ट्रोक अप्लाई करने के लिए हम इस पर क्लिक करते हैं। कलर पर क्लिक करके कोई डिफरेंट कलर यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। जैसे मैं ब्लैक कलर अप्लाई करना चाहता हूँ तो ब्लैक कलर का स्ट्रोक यहाँ पर अप्लाई हो गया है। स्ट्रोक के ऑप्शंस के बारे में हमने लास्ट क्लिप में भी देखा था कि आप यहाँ से साइज इंक्रीज कर सकते हैं और इसकी पोजीशन आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि बाय डिफ़ॉल्ट आउटसाइड में है, इनसाइड करना चाहते हैं या सेंटर करना चाहते हैं, वो ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। इसके अलावा आप यहाँ से ओपेसिटी चेंज कर सकते हैं जो कि केवल स्ट्रोक के ऊपर अप्लाई होगी। उसके अलावा यहाँ पर फिल टाइप के ऑप्शन दिए हुए हैं और यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट कलर सेट है जिसको क्लिक करके अभी हमने कलर अप्लाई किया था। इसके अलावा आप यहाँ पर पैटर्न भी अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेडियंट भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं पैटर्न पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर पैटर्न चूज़ करने के ऑप्शन आ गए हैं और पैटर्न आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आप ग्रेडियंट अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें और ग्रेडियंट चूज़ कर लें और इस तरीके से आप ग्रेडियंट अप्लाई कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा कलर पर सेट कर देता हूँ। अगर आप शेप पर एक से ज़्यादा स्ट्रोक अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए आप इस प्लस बटन पर क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि इस स्ट्रोक की एक और कॉपी क्रिएट हो जाएगी। जो बॉटम वाला स्ट्रोक है उसकी विड्थ, विड्थ का मतलब स्ट्रोक की साइज ज़्यादा होनी चाहिए तभी वो स्ट्रोक दिखाई देगा। जैसे कि मैं इस स्ट्रोक का कलर कुछ डिफरेंट चूज़ कर लेता हूँ। मैं ब्लू कलर अप्लाई करना चाहता हूँ और अभी दोनों स्ट्रोक की साइज़ इक्वल है तो आपको ये बॉटम वाला स्ट्रोक नहीं दिखाई देगा। मैं इसकी साइज़ इंक्रीज करता हूँ। जैसे आप साइज़ इंक्रीज करेंगे तो ये शो होने लग जाएगा। इस तरीके से आप प्लस बटन पर क्लिक करके एक से ज़्यादा स्ट्रोक अप्लाई कर सकते हैं। मैं एक बार और क्लिक करता हूँ जिससे कि इसकी एक और कॉपी क्रिएट हो गई है और इस बार मैं यहाँ पर येलो कलर अप्लाई कर देता हूँ, लेकिन साइज़ आपको हर बार इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से एक शेप के ऊपर हमने तीन स्ट्रोक अप्लाई कर दिए हैं। अब इसे मैं अप्लाई करता हूँ। अगर आप रेक्टेंगल शेप के ऊपर इस तरीके से स्ट्रोक अप्लाई करते हैं तो आपको थोड़े से डिफरेंस देखने को मिलेंगे। जैसे कि मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और स्ट्रोक पर क्लिक करके इसे अप्लाई करते हैं। अगर मैं साइज इंक्रीज करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि इसके कॉर्नर राउंड हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हुए होते हैं उससे स्ट्रोक अप्लाई करेंगे तो उसके कॉर्नर शार्प क्रिएट होते हैं। ये एक डिफरेंस है अगर आप लेयर स्टाइल से स्ट्रोक अप्लाई करते हैं और जो शेप के अंदर स्ट्रोक की प्रॉपर्टीज़ हैं वहाँ से स्ट्रोक अप्लाई करते हैं, उन दोनों के बीच में।